पंद्र सितम्बर दो हजार चॉबिस को यमन के हूती ने इसराइल के तेलाविव शहर पर एक बहुत बड़ा हमला किया था हूती ने इस हमले में एक हाईपरसॉनिक बैलेस्टेक मिसाईल फायर की थी ये मिसाईल इसराइल के तमाम एयर डिफैन्स सिस्टम को भीते हुए इसराइल में जागोशी थी और इस मिसाईल को लेकर हूती ने दावा किया था कि सिर्फ साड़े ग्यारा मिनिट के भीतर ये मिसाइल दो हजार चालिस किलो मीटर की दूरी नाप कर तैल अविव पर आगिरी थी और इसके बाद से ही ये सवाल उठा था कि आखिर हूती के पास के मिसाइल आई कहां से तो आपको बता दें कि हूती ने अब इस मिसाइल का एक वीडियो जारी किया है और इसे फिलिस्तीन टू हाइपरसॉनिक मिसाइल का नाम दिया है हूती ने दावा किया है कि फिलिस्तीन टू मिसाइल एक हाइपरसॉनिक मिसाइल है इसकी रेंज दो हजार एक सो पचास किलो मीटर तक है यह मिसाइल दो चर्णों में ठोस इंधन पर चलती है यह दो चर्णों वाली सॉलिड फ्यूल मिसाइल है इस मिसाइल में स्टेल्थ टेकनॉलोजी भी लगी हुई है यह मैक सोला की रफतार से उडान भरती है यह ध्वनी की गती से सोला गुनात तेजी से उड़ती है फिलिस्तीन टू मिसाइल आज के जमाने के दुनिया के सबसे ताकतवर एर डिफेंस सिस्टम जैसे आइरें डोम और एरो थ्री को भी चकमा दे सकती है वही दूसरी तरफ हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल याया सारी ने भी इस नई मिसाइल की पुष्टी की थी सारी ने कहा था कि हूती के लड़ाकों ने नई हाइपरसॉनिक बेलेस्टिक मिसाइल से तैल अविव पर हमला किया है और ये हमला एकदम सटीक रहा यहां तक की जरायत का एर डिफेंस सिस्टम भी इस मिसाइल के लक्षे को बदल नहीं पाया आपको बता दे कि याया सारी ने इसी दौरान कहा था कि ये हमला पांच वे चरण का हिस्सा है सारी ने आगे जोर दे कर कहा कि भौगोलिक बाधाएं अमेरिका और ब्रिटेन की आकरा मक्ता और निगरानी और एर डिफेंस सिस्टम भी हूती को फिलिस्तीन के लोगों का सपोर्ट करने से रोक नहीं पाएंगे फिलिस्तीनियों की मदद करना हमारा धार्मिक नैतिक और मानवी अदायत्व है वहीं दूसरे तरफ हूती के मुखिया सेयद अब्दुलमलिकल हूती ने भी इस मिसाइल को लेकर कहा था कि मौडर्ण तकनीक से लेस मिसाइल ने इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम को पार किया और करीब दो हजार चालिस किलो मीटर की दूरी तैकी भविश्य में ऐसे और ज्यादा हमले होंगे इस सब के बीच आपको ये भी बता दे कि ये पहली मिसाइल नहीं है जिसने इसराइल के भी तर घुस कर हमला किया हो बलकि इस से पहले हूती ने तैल अविव पर 19 जुलाई 2024 को एक ड्रोन हमला किया था जो अमेरी की दूतावास के पास एक अपार्टमेंट के ऊपर जाकर फटा था इस हमले में एक इसराइली की मौत हो गई थी जबकि अन्य दस लोग घायल हो गए थे ये ड्रोन तैल अविव की बेन यहूदा स्ट्रीट पर आकर फटा था बड़ी बात यह है कि इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम इसे इंटरसेप्ट नहीं कर पाया था और इससे पहले हूती ने 27 जून 2024 को इसराइल के हाइफा बंदरगाह पर एक हाइपरसॉनिक मिसाइल से हमला करने का दावा किया था हूती ने उस वक्त इस मिसाइल को फिलिस्टीन मिसाइल का नाम दिया था जिसका एक वीडियो भी रिलीज हुआ था अलाह अक्पर झालाह युआ हाईल आव झालाह भीडियो और इससे प्लाह बंदर को बंदर है उसका पुआ है झाल झाल